bihar vidhansabha चुनाव के चुनावी रुझान की स्थिति अब धीरे धीरे साफ होने लगी है। हम सीधे आपको लेकर चलते हैं पूर्वी चंपारण में। आखिरकार पूर्वी चंपारण के विधानसभा क्षेत्रों में क्या स्थिति है, कौन आगे चल रहा है, कौन जीत के करीब है और कौन किसको पछाड़ कर आगे निकल सकता है। तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी साहुल पांडे हमसे जुड़ेंगे। साहुल, जिस प्रकार से पूर्वी चंपारण को लेकर के अभी स्थिति मौजूदा है, उसकी क्या कुछ खास अपडेट है आपके पास?
तो पूर्वी चंपारण की अगर बात करें तो यहाँ पर करीब तेरह जिलों की हम बात करेंगे, या माफ़ी चाहूँगा तेरह विधानसभा सीटों की हम बात करेंगे और एक एक करके आपको मैं इन सभी विधानसभा सीटों की जानकारी दूंगा। सबसे पहले हम हरसिद्धि से शुरुआत करते हैं। हरसिद्धि में जो कड़ा मुकाबला था वो था कृष्णनंदन पासवान, जो कि एक बड़ा नाम है यहाँ से, और कुमार नागेंद्र बिहारी जो कि राजद के तरफ से कैंडिडेट हैं, और कृष्णनंदन पासवान इस बार जो है बीजेपी के तरफ से कैंडिडेट हैं। और कृष्णनंदन पासवान एक बार फिर से यहाँ जो है लगातार आप देख सकते हैं कि चालीस हज़ार आठ सौ छियालीस वोट जो है उन्हें मिले हैं, आगे चल रहे हैं, लेकिन कड़ी टक्कर जो है राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से उन्हें मिल रही है। इकतीस हज़ार इकसठ वोट अभी तक बताया जा रहा है इलेक्शन कमीशन की जो आधिकारिक वेबसाइट है उसके जरिए। तो ये बात थी हरसिद्धि की। अगला जो यहाँ का विधानसभा क्षेत्र है वो है केसरिया का विधानसभा क्षेत्र, जहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। उस जगह की अगर हम बात करें तो इस केसरिया विधानसभा क्षेत्र से जो है जनता दल यूनाइटेड की शालिनी मिश्रा है, और साथ ही साथ यहाँ से जो है राष्ट्रीय आपको बता दें कि लोक जनशक्ति पार्टी से भी यहाँ पे कैंडिडेट है। जहाँ जहाँ जदयू ने अपने कैंडिडेट खड़े किए हैं वहाँ वहाँ से जो है लोजपा के कैंडिडेट भी हैं, राम शरण प्रसाद यादव हैं। और ये कड़ी टक्कर इन दोनों के बीच तो देखी रही है, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल के संतोष कुशवाहा भी हैं यहाँ से। लेकिन इन दोनों ही लोगों को जो है मात देते हुए शालिनी मिश्रा जो है जनता दल यूनाइटेड की वो बारह हज़ार से ज़्यादा वोटों के साथ जो है आगे चल रही हैं। अब बात हम करते हैं कल्याणपुर की सीट। कल्याणपुर की यहाँ की जो सीट है, यहाँ से आ, आपको बता दें कि राष्ट्रीय जनता दल से हैं मनोज कुमार यादव। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी से सचिंद्र प्रसाद सिंह है, और इनको करीब जो है यहाँ पे अभी तक जो दिखाया जा रहा जो खबर है उसके अनुसार पैंतीस हज़ार नौ सौ छत्तीस वोट इन्हें मिले हैं, लेकिन इनसे थोड़ी सी ज़्यादा यानी चार हज़ार वोटों से ज़्यादा चल रहे हैं राष्ट्रीय जनता दल के मनोज कुमार यादव, जिनके पास चालीस हज़ार से ज़्यादा वोट उन्हें मिले हैं। वहीं बात अगर पिपरा सीट की कर लेते हैं तो पिपरा से फिलहाल जो है यहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो दूसरे नंबर पर दिखाई दे रही है। भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से आगे, छब्बीस हज़ार से ज़्यादा वोट जो है अभी तक यहाँ के श्याम बाबू प्रसाद को मिला है, जो कि बीजेपी से हैं, लेकिन महागठबंधन की ओर से राजमंगल प्रसाद हैं जिन्हें तेईस हज़ार वोट मिले हैं। फिलहाल अगली जो यहाँ की विधानसभा सीट है वो है मधुबन की सीट है। यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के राणा रणधीर हैं, जिन्हें इक्कीस हज़ार से ज़्यादा वोट मिल चुके हैं। वहीं मदन प्रसाद जो कि राष्ट्रीय जनता दल से हैं, बीस हज़ार सात सौ बाईस सीट बाईस वोट जो है उन्हें मिले हैं। फिलहाल मैं कैमरा मैन को कहूँगा कि थोड़ा दिखाएं यहाँ पे। और ये जो सीट है ये चिरैया की सीट है। आपको बता दें कि यहाँ से राष्ट्रीय जनता दल से जो है आ, आ, के जो कैंडिडेट हैं उन्हें उन्नीस हज़ार सात सौ उनतालीस वोट मिले हैं, जबकि यहाँ पर भी जो है चिरैया में भी बीजेपी आगे है, पच्चीस हज़ार चार सौ सैंतीस वोट जो है लाल बाबू प्रसाद गुप्ता को मिले मिल रहे हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि आप देखेंगे जो Dhaka की सीट है यहाँ पर भी भारतीय जनता पार्टी जो है आगे निकल निकली हुई दिखाई देती है, उनसठ हज़ार से ज़्यादा वोट उन्हें मिले हैं, जबकि राजद ने हर जगह जो है कड़ी टक्कर दी है। फैजल रहमान जो कि एक बड़ा नाम है पूरे motihari ज़िले में आप जाएंगे तो ये एक रहमान जो है वो बड़ा नाम है और उन्हें भी जो है चालीस हज़ार जो है यहाँ से वोट अभी तक मिले हैं। लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर आ, साथ ही साथ राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के राम पुकार सिन्हा भी खड़े थे, लेकिन उनका जादू जो है यहाँ पर नहीं चल सका है। वहीं अगर बात motihari सीट की कर लें तो यहाँ से एक बार फिर से प्रमोद कुमार भारतीय जनता पार्टी के वो फिर से आगे चल रहे हैं, उनहत्तर हज़ार से ज़्यादा वोट हैं। बताया जा रहा है कि प्रमोद कुमार जो है एक बार फिर से इस सीट से जीत जीतने वाले हैं और ओम प्रकाश चौधरी जो कि राष्ट्रीय जनता दल से थे उन्हें बावन हज़ार से ज़्यादा वोट मिले हैं, लेकिन वो हराने में कामयाब नहीं हो पाए प्रमोद को, क्योंकि प्रमोद सिटिंग एमएलए भी हैं यहाँ से और मंत्री भी हैं बिहार सरकार में, और इनका एक वीडियो भी वायरल हुआ था, वो इसी चुनाव के दौरान वायरल हुआ था। अब बात हम करते हैं रक्सौल सीट की। रक्सौल की बात करें तो प्रमोद कुमार सिन्हा चौवालीस हज़ार वोट मिले हैं और जहां तक खबरें हैं मैं आपको बता दूं कि इन्हें इस सीट से विजेता घोषित किया जा चुका है, ये इस सीट से जीत चुके हैं। अब बात करते हैं सुगौली सीट की, तो यहाँ से इंजीनियर शशि भूषण सिंह राष्ट्रीय जनता दल से हैं, जिन्हें सत्ताईस हज़ार नौ सौ अड़सठ वोट मिले हैं। इसके अलावा यहाँ से विकासशील इंसान पार्टी के रामचंद्र सहनी जो कि एक बड़ा नाम है वो खड़े हैं, लेकिन अभी तक उन्हें बाईस हज़ार आठ सौ नब्बे जो है वो यहाँ से उन्हें वोट मिले हैं। लेकिन बात अगर हम करें तो दोनों के बीच थोड़ा बहुत अंतर है और राष्ट्रीय जनता दल सुगौली सीट से आगे निकलती हुई दिखाई देती है। अब बात अगर हम नरकटिया नरकटिया सीट की करें, यहाँ से समीम अहमद राजद के वो बहुत बड़ी मार्जिन से जो है तैंतालीस हज़ार वोटों से आगे दिखाई दे रहे हैं, जबकि श्याम बिहारी प्रसाद जनता दल यूनाइटेड से वो अभी तक छब्बीस हज़ार वोटों से वोट उन्हें मिले हैं, छब्बीस हज़ार से कुछ ज़्यादा वोट मिले हैं। और यहाँ से समीम अहमद जो है एक बार फिर से लग रहा है कि जीत कराएंगे, राजद इस सीट पर अपना कब्जा जमा पाएगी। और चलते चलते govindganj सीट की हम बात कर लेते हैं। यहाँ से राजू तिवारी जो कि सिटिंग एमएलए हैं वो कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाए हैं, अठारह हज़ार पाँच सौ इकतालीस वोट ही उन्हें मिले हैं, जबकि सुनील मणि त्रिपाठी नया चेहरा बीजेपी का बस एक उन्हें तमगा मिला, चौंतीस हज़ार से ज़्यादा वोट अभी तक उन्हें मिल चुके हैं। पीछे कांग्रेस के लीडर हैं ब्रजेश कुमार, जो कि वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार के भाई भी हैं। तेईस हज़ार वोट इन्हें इस बार भी लगभग लगभग पिछली बार की तुलना करें तो उतना ही के करीब में ये है, सेकंड नंबर पे ही है, लेकिन जीत उनसे दूर है। और ऐसा लग रहा है कि गोविंदगंज सीट से जो है भारतीय जनता पार्टी इस बार ये सीट यहाँ पर कमल खिलाएगी और लोजपा वापस हो जाएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद साहुल। जिस प्रकार से लोजपा को लेकर के अगर हम बातचीत करें तो लोजपा के वहां से सिटिंग एमएलए राजू तिवारी अब इस बार पिछड़ते नजर आ रहे हैं। ये लोजपा के लिए बुरी खबर हो सकती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए वहां से एक बड़ी खबर। भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से उस सीट को अपने पल्ले में लाने में कामयाब नजर आएगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर एक खबर सबसे पहले हम आप तक पहुंचा पाने में सक्षम हो सकें। फिलहाल अगर यह वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करें और यह वीडियो शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि उन्हें भी इन तमाम पूर्वी चंपारण को लेकर के जो भी विधानसभा के क्षेत्र हैं उसकी स्थिति स्पष्ट उनके पास तक पहुंच पाए। फिलहाल धन्यवाद।